हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों Current Affairs शुरू करते हैं। आप लोग लाइक करें, शेयर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। अतः आज का पहला पॉइंट है जलदूत ऐप। जलदूत ऐप। जलदूत ऐप इसलिए बनाया गया है क्योंकि पानी का जो स्तर है, पानी का स्तर दिनों दिन नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, लेकिन ये नहीं पता हो पाता है कि कितना नीचे जा रहा है। ग्रामीण स्तर पे, ग्रामीण स्तर पर जल के स्रोत का पता लगाने और जल स्तर को कुएं में कितना नीचे जा चुका है उसका पता लगाने के लिए जलदूत ऐप को विकसित किया गया है। जलदूत ऐप को ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा, ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा विकसित किया गया है, के द्वारा विकसित किया गया है और इसे लॉन्च किया गया है ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा। ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब पंचायती राज मंत्रालय को इसमें शामिल करने की क्या आवश्यकता थी? जो कि जलदूत ऐप है ये ग्रामीण क्षेत्रों को ही टारगेट किया गया है। ग्रामीण क्षेत्रों में जो कुआं है उसी के पानी को टारगेट किया गया है और ये बताया गया है कि इसे वर्ष में दो बार, वर्ष में दो बार इसकी जानकारी ली जाएगी, पानी के स्तर को आंका जाएगा। पहली बार मानसून के पूर्व और दूसरी बार मानसून के बाद। इससे क्या पता चलेगा? इससे पता ये चलेगा कि जो कुआँ है जो कुआँ है, अब इस कुआँ में पानी कितना है, मानसून के पूर्व जो है पानी कितना है और मानसून के बाद में पानी बढ़ा है तो कितना बढ़ा है, तो इसके बारे में चर्चा जलदूत ऐप के माध्यम से होगा और जलदूत ऐप इसे बताएगा। यानी कि केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा जलदूत ऐप को लॉन्च किया गया है। ध्यान रहे, लॉन्च करने में ग्रामीण विकास मंत्रालय और पंचायती राज मंत्रालय दोनों शामिल हैं और इनके विकास में केवल ग्रामीण विकास मंत्रालय है। केवल ग्रामीण विकास मंत्रालय ने ही जलदूत ऐप को विकसित किया है और इसका उपयोग किया जाएगा ग्रामीण इलाकों में चयनित कुओं के जल स्तर का पता लगाने में, जल स्तर का पता लगाने में किया जाएगा। इस ऐप का कार्य मुख्य रूप से, मुख्य रूप से याद रहे, मुख्य रूप से ग्रामीण क्षेत्र के भूजल स्तर का सही डेटा एकत्र करना है। ग्रामीण क्षेत्र के भूजल का सही डेटा एकत्र करना है और इस ऐप का विकास भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा किया गया है। जलदूत ऐप ग्राम स्वराज सहायक, ग्राम स्वराज सहायक को वर्ष में दो बार मानसून पूर्व और मानसून के बाद चयनित कुओं के स्तर का पता लगाने में किया जाएगा। अगला पॉइंट है रानीपुर टाइगर रिजर्व। उत्तर प्रदेश ने उत्तर प्रदेश ने चित्रकूट के चित्रकूट जिला के रानीपुर वन्यजीव अभयारण्य को राज्य के चौथे बाघ अभयारण्य की अधिसूचना की मंजूरी दिया। राज्य के चौथे बाघ अभयारण्य की अधिसूचना की मंजूरी दिया है। यह देश का चौवनवां टाइगर रिजर्व होगा। देश का चौवनवां टाइगर रिजर्व होगा और देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व छत्तीसगढ़ का गढ़ का गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान को घोषित किया गया था। यानी देश का तिरपनवा टाइगर रिजर्व छत्तीसगढ़ में है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान में, और देश का चौवनवा जो है टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिला, चित्रकूट जिला में रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य में घोषित किया गया है। तो रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य में जो घोषित किया गया, तो अब उत्तर प्रदेश में कुल टाइगर रिजर्व की संख्या हो गई है चार। उत्तर प्रदेश में अब कुल टाइगर रिजर्व की संख्या हो गई है चार। और ये भी ध्यान रहे, बुंदेलखंड क्षेत्र में ये प्रदेश का पहला टाइगर रिजर्व होगा। बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रदेश का पहला होगा, प्रदेश का पहला, राज्य का चौथा, देश का चौवनवा टाइगर रिजर्व होगा रानीपुर टाइगर रिजर्व। अब उत्तर प्रदेश में कुल टाइगर रिजर्व की संख्या हो गई चार। तो चार में एक हो गया रानीपुर टाइगर रिजर्व, एक हो गया आपका रानीपुर टाइगर रिजर्व। ध्यान रहे ये चौथा है, ये उत्तर प्रदेश का चौथा है, अभी जो हाल ही में बना है। अन्य तीन कौन कौन से हैं? अन्य तीन हैं, एक दुधवा टाइगर रिजर्व यानी दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा पीलीभीत, पीलीभीत टाइगर रिजर्व, और तीसरा है अमनगढ़ टाइगर रिजर्व। ध्यान रहे कि छत्तीसगढ़ का गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व है और बुंदेलखंड क्षेत्र में राज्य का पहला tiger reserve Ranipur tiger reserve है। उत्तर प्रदेश के अन्य टाइगर रिजर्व में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, पीलीभीत टाइगर रिजर्व और अमनगढ़ टाइगर रिजर्व शामिल हैं। अगला पॉइंट है स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य। देखिए स्लेंडर लोरिस एक ऐसी प्रजाति है, लोरिनाए प्रजाति है, लोरिनाए, लोरिनाए प्रजाति की एक प्राणी है जो भारत और श्रीलंका तथा दक्षिण पूर्व एशिया में पाया जाता है, एशिया में पाया जाता है। भारत में इसे बचाने के लिए एक अभ्यारण्य अधिकृत किया गया है जो स्लेंडर लोरिस के लिए भारत में पहला अभ्यारण्य होगा। भारत में और श्रीलंका में जो पाया जाता है, श्रीलंका में इसकी दो प्रजातियां हैं। स्लेंडर लोरिस की दो प्रजातियां हैं, जिनमें पहला है रेड लोरिस और दूसरा है ग्रे लोरिस। जो रेड लोरिस है ये श्रीलंका में पाया जाता है और जो ग्रे लोरिस है ये भारत में पाया जाता है, और दोनों के मिक्सचर दक्षिण पूर्व एशिया में पाए जाते हैं। तो स्लेंडर लोरिस को यानी कि भारत में पाया जाता है ग्रे स्लेंडर लोरिस, तो उसके संरक्षण के लिए तमिलनाडु में स्लेंडर लोरिस के लिए भारत के प्रथम अभ्यारण्य को अधिसूचित किया गया है। प्रश्न पूछ सकता है स्लेंडर लोरिस के लिए एक अभ्यारण्य भारत में बनाया गया है, वह किस राज्य में बनाया गया है? तो तमिलनाडु में बनाया गया है। इस अभ्यारण्य को कंडावुर फॉरेस्ट नाम दिया गया है। क्या नाम दिया गया है? कंडावुर फॉरेस्ट नाम दिया गया है तथा इसे वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत अधिसूचित भी किया गया है। यानी एक बात यहाँ और निकल के आती है कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब बनाया गया था? 1972 में। स्लेंडर लोरिस लोरिनाए कुल की प्राणी है। अगला पॉइंट है सुकापाइका नदी। सुकापाइका नदी ये महानदी का सहायक है, महानदी का सहायक है, लेकिन उड़ीसा में कुछ जगह पे लगभग 40 किलोमीटर के दायरे में यह महानदी से अलग हो जाती है और उसके बाद फिर बाद में महानदी से मिल जाती है, महानदी से मिल जाती है। तो अभी चर्चा में होने का कारण क्या है? तो ध्यान रहे, सुकापायका नदी उड़ीसा में है, उड़ीसा, उड़ीसा राज्य में, और महानदी की सहायक नदी है। तो चर्चा में होने का कारण क्या है? एनजीटी ने उड़ीसा सरकार को अल्टीमेटम दिया है। एनजीटी, अब ये क्या चीज है? National green tribunal, national green tribunal, इसकी स्थापना कब किया, किया गया था? Founded by government of India act 2010, यानी कि एनजीटी की स्थापना 2010 में की गई थी। तो नेशनल ग्रीन शब्द लिखा हुआ है तो जाहिर सी बात है हरा भरा की बात हो रहा है। हरा भरा के मतलब, मतलब इन्वायरमेंट की बात हो रहा है। एनवायरनमेंट मतलब पर्यावरण की बात हो रहा है। तो एनजीटी को अब बहुत सारी शक्तियां दे दी गई हैं कि वो पर्यावरण के लिए कई बार जजमेंट भी दे सकता है, देख भी सकता है, और इसको ताकत कई प्रकार से और दे दिया गया है कि वह निर्णय भी सुना सकता है। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने सुकापायका नदी के लिए, सुकापायका नदी के लिए ओडिशा के राज्य सरकार को छह माह के अंदर सुकापायका नदी का पुनर्जीवित करने का आदेश दिया है। यानी एनजीटी ने उड़ीसा के राज्य सरकार को छह महीना के भीतर सुकापायका नदी को पुनर्जीवित करने का निर्देश दिया है। और सुकापायका नदी महानदी की कई वितरकाओं में से एक है, यानी महानदी की सहायक नदियों में से एक है, और आगे चल करके बाद में फिर ये महानदी से जुड़ जाता है।
जुड़ जाता है, यानी लगभग 40 किलोमीटर में ये विलुप्त हो गया है। तो इसीलिए इसको कहा गया है एनजीटी के द्वारा निर्देश दिया गया कि छः महीने के अंदर इसे पुनर्जीवित किया जाए। तो दोस्तों, मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।